दोस्तों नमस्कार है, मेरा नाम है दीपक और मैं आज आपके सामने कुछ इन्फॉर्मेशन लेके आया हूं और जो मेरे ख्याल से वैसे सबको पता है, लेकिन मैं कुछ और बातें करूंगा आपसे। सिर्फ दो चार मिनट लूंगा, मैं ज़्यादा नहीं लूंगा। मैं आज बिहार और यूपी के बीच में कंपैरिजन करना चाहूँगा और ये कंपैरिजन ज़रूरी है हमारे पॉइंट ऑफ व्यू से, क्योंकि अगर आप देख रहे हैं बिहार में आप पिछले एक साल में अगर देखेंगे तो बैक टू बैक वैकेंसीज आ रही हैं, back to back Bihar TET हो रहा है, बिहार एस्टेट हो रहा है। But on the other hand हमारा यूपी जो है तो वो क्या है, वो बेहाल बा। तो यूपी अगर मैं बोलूँ बिहार में तो बाहर बा, यानी बिहार में तो वैकेंसी की बाहर लगी हुई है और यूपी में बेहाल हो रखा है मामला। मतलब गवर्नमेंट ऐसा लग रहा है इस वाले सेक्शन पे ध्यान देना ही नहीं चाह रही या बिल्कुल नहीं दे रही। अभी तक आयोग बनाने की बात हो रही थी, वो तक नहीं बन पा रहे हैं। तो मैं थोड़ा सा कंपैरिजन आपके सामने लाऊंगा। आप सबने देखा है दोस्तों कि बिहार के अंदर रीसेंट टाइम में कितना तेजी से काम हुआ है, जो कि अगर मैं बोलूँ तो देखो हम गवर्नमेंट की हमेशा बुराई करते हैं, लेकिन जो अप्रिशिएबल है बिहार गवर्नमेंट का ये काम बहुत अप्रिशिएबल है। चाहे वो गवर्नमेंट किसी की भी है, उसमें हमें अप्रिशिएट करने में कोई संकोच नहीं होना चाहिए, ठीक है ना, ये ध्यान रखिएगा। तो हमें अप्रिशिएट करने में कोई संकोच नहीं होना चाहिए कि बीपीएससी 1.0 आई वैकेंसी, हजारों वैकेंसी आई, फिलअप हुआ, उन सब लोगों का जिनका सिलेक्शन हुआ उन सब की भर्ती हो चुकी है, पहली सैलरी भी उनके अकाउंट तक आ चुकी है। बिहार 2.0 अभी रिजल्ट आए हैं, भर्ती प्रक्रिया चालू है, उनके नियुक्ति पत्र उनको दिए जाने हैं, सारा काम बहुत तेजी से चल रहा है। इन बिटवीन हमारा बिहार एस्टेट टू पॉइंट दो हज़ार तेईस भी उन्होंने करा लिया था, ठीक है, और बीपीएससी 3.0 जो कि उम्मीद की जा रही है कि 100% अगस्त में आने वाला है और वैकेंसी भी बहुत मैसिव होने वाली है। तो जितने भी लोग है ना बिहार 2.0 में नहीं कर पाए थे वो 3.0 में उनका पूरा चांस बनता है। और देखिए बिहार एस्टेट जो है 2024 में मार्च 1 से मार्च 20 के बीच में अभी फॉर्म फिलिंग चल पड़ी है उसमें, तो मार्च 1 से 2 मार्च 20 के बीच में एक्सपेक्टेड है, ये ध्यान रखिएगा। तो ये है पिछले एक साल में बिहार का इतिहास और बिहार के बारे में जानकारी जो कि सबको पता है, मैंने कोई नई जानकारी नहीं दी। अब यूपी वाली जानकारी देख लीजिए। यूपी में सारे क्वेश्चन मार्क ही है, है ना। यूपी टीजीटी पीजीटी चार हजार एक सौ तिरसठ वैकेंसी जो 2022 में फॉर्म फिलअप कराए गए थे और बड़े-बड़े सपने दिखाए गए थे कि भैया ये वैकेंसी आ गई है, अब आप फॉर्म भरिए और तुरंत एग्जाम करा के काम कर देंगे। अब ये मान के चलिए ये फॉर्म मेरे हिसाब से जहां तक है जुलाई उलाई में 2022 में भरे गए थे और आज तक इसकी एग्जाम डेट नहीं आई है, है ना। और यूपी में जो है, मगर मैं बोलूँ टीचर की जो तैयारी कर रहे हैं वो त्रस्त हो चुके हैं, दुखी हो चुके हैं बुरी तरीके से गवर्नमेंट के रिस्पॉन्स को देखते हुए। एक आयोग बनाने में इतना टाइम लग रहा है तो समझिए कि आगे की प्रक्रिया में कितना टाइम लगेगा। एग्जाम डेट का पता नहीं है, हम लोग भी डेस्परेटली वेट कर रहे हैं, आप लोग भी वेट कर रहे हैं। UPTET तक का पता नहीं है दोस्तों। तो अगर मैं बोलूँ तो मैं एक ही बात बस बोलूँगा और आप इसको आगे बढ़ाइएगा दोस्तों, क्योंकि बहुत बार बोला जाता है कि आप वैकेंसीज को लेकर बोलते क्यों नहीं है। तो अब हम बोलना स्टार्ट करेंगे कि यूपी सॉरी बिहार तो बाहर बा, बिहार में तो बाहर बा और यूपी बेहाल बा। तो यूपी का हाल बिल्कुल बेहाल है in terms of releasing teacher vacancy, जो मुझे लगता है कहीं से भी सही नहीं है। तो यूपी गवर्नमेंट के ऊपर पूरा प्रेशर होना चाहिए कि भाई आपको वैकेंसी देनी पड़ेगी। लोग ओवर एज हो जाते हैं। अभी आपने देखा है ना, वहां पे जो पुलिस की भर्ती आई, मेरे ख्याल से अट्ठारह, 2018 के बाद अब ये भर्ती, तो बहुत से लोग तो उन्होंने अपने पूरे जीवन काल में एक पुलिस की भर्ती नहीं देखी। तो इसका मतलब समझिए, कई लोग तो ये बोल रहे थे कि उन्होंने अपने पूरे जीवन काल में अपनी एक भी भर्ती पुलिस की नहीं देखी। तो समझिए ये चीजें नहीं होनी चाहिए। हम सब लोग जो है डेस्परेटली वेट कर रहे हैं वैकेंसी का, है ना। और मैं चाहूंगा यूपी गवर्नमेंट से भी रिक्वेस्ट करूंगा कि प्लीज इस वैकेंसीज को जल्दी रिलीज करें, इनके एग्जाम कंडक्ट कराएं, इनके आगे के प्रोसीजर कंडक्ट कराएं, है ना। और जो बाकी प्रोसीजर है उनका एक प्रॉपर एक चैनल बनाएं जिसके थ्रू एक है ना पॉजिटिव एनर्जी का संचार हो लोगों के बीच में। तो दोस्तों मैं फिर कहूंगा, है ना, अब यूपी में भी हमें वैकेंसी चाहिए हर हाल में, ठीक है। खाली वादों से काम नहीं और खाली डिले करने से काम नहीं चलेगा। जैसे बिहार में बहार है वैकेंसी की, हमें यूपी में भी बहार चाहिए वैकेंसी की, राइट। तो आप इसको सपोर्ट करिए, शेयर करिए ताकि ज्यादा से ज्यादा लोग देख पाएं। और ये मेरे लिए शेयर मत करिए, ये अपने लिए शेयर करिए ताकि ज्यादा से ज्यादा लोग इसको देखें, गवर्नमेंट के कानों तक भी बात जाए कि है ना जनता जो है आपसे वैकेंसी मांग रही है। चलिए आज बस इतना ही था, शुक्रिया आने के लिए, thank you so much, bye bye guys.